बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों। वोट पाने के लिए घोषणा पत्र में जनता से ये वादा करना कि पीएफआई और बजरंग दल जैसे संगठनों को बैन करेंगे, इसका साफ मतलब है कि लोग इनसे परेशान हैं। जैसे लोग गली मोहल्ले आदि में कूड़े की, नाले की सफाई की समस्या से परेशान रहते हैं, लेकिन बीजेपी ने इसमें धार्मिक एंगल घुसेड़ दिया ताकि असल मुद्दों को घुमाया जा सके। बजरंग दल की तुलना बजरंगबली से कर दी गई। वैसे देखा जाए तो भारत में कई लोग बंदरों को भी बजरंगबली का रूप मानकर पूजते हैं और बंदरों को आतंक या फिर उत्पात का पर्याय भी माना जाता है। छोटे बच्चों को अक्सर बोल दिया जाता है कि जैसे ये वानर सेना है या बंदर है। खैर, जब बजरंग दल की बात आई तो छत्तीसगढ़ और राजस्थान के मुख्यमंत्रियों ने ये कह दिया कि अगर ज़रूरत पड़ी तो बजरंग दल पर बैन लगा देंगे। तो बीजेपी ने कहा कि अगर हिम्मत हो तो बैन लगा कर दिखाओ। खैर, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री बघेल जी से हम ये कहना चाहते हैं कि आप बजरंग दल पर बैन लगाओ या ना लगाओ, लेकिन बंदरों पर जरूर बैन लगाना। कारण ये है कि छत्तीसगढ़ में बंदरों के उत्पात ने एक नया स्वरूप ले लिया है। बंदरों के डर से लोग अब दाल या दलहन तिलहन जैसी फसलों से दूरी बनाने लगे हैं। नुकसान के डर से लोग सब्जियां उगाना भी कम कर रहे हैं। राज्य के कई गांवों में लोगों को चौकीदार रखना पड़ रहा है। बीते कुछ सालों में छत्तीसगढ़ में दलहन और तिलहन की फसल का रकबा कम हुआ है। कई फसलों के रकबे में 30 से 35 फीसदी तक कमी आई है। himachalpradesh के किसानों, बागवानों को होने वाले नुकसान को देखते हुए 11 जिलों में बंदरों को वर्मिन घोषित कर दिया गया है और उनको मारने की इजाजत भी दे दी गई है। इस मुद्दे पर himachalpradesh के किसान सभा का कहना है कि सरकार के पास ये मौका है कि बंदरों को बायोमेडिकल रिसर्च के लिए निर्यात करने का फैसला ले ले, और अब सरकार ने फैसला ले भी लिया है। किसान सभा का कहना है कि बंदरों को जान से मारना आम किसानों के बस में नहीं है, इसके लिए ट्रेंड शूटर या एक्स सर्विसमैन की जरूरत है। गौरतलब है कि प्रदेश में 70% से अधिक तहसीलों में बंदर हर साल करोड़ों की फसल नष्ट कर देते हैं। प्रदेश सरकार ने बंदरों के उत्पात में एक महिला की मौत के बाद आखिरकार बंदरों के निर्यात से प्रतिबंध हटाने का प्रस्ताव लाने का फैसला ले ही लिया है। इसे राज्य सरकार जो आने वाला विधानसभा सत्र है उसमें मंजूरी के लिए रखेगी।
बहरहाल, युगांडा के दक्षिणी पश्चिमी मावारारा जिले में आदिम बंदरों को मारा जा रहा है। इस इलाके में इन बंदरों के साथ हानिकारक कीटों जैसे व्यवहार किया जा रहा है। ग्रामीण अंचलों में जो किसान है वो बंदरों से बहुत ज़्यादा परेशान है, खासकर सब्जी उत्पादक किसान को बंदर सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहे हैं। खेत और बाड़ियों में सब्जी भाजियों की फसल को वो चट कर जाते हैं। इसके अलावा ग्रामीण क्षेत्रों में घरों के बाहर और छत पर रखे सामान को भी वो नुकसान पहुंचाते हैं। साथ ही खपरेल को भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहे हैं। वन विभाग द्वारा बंदरों को भगाने के लिए कोई व्यवस्था नहीं की जा रही है, जिससे ग्रामीणों में इस वन विभाग के प्रति बहुत ज़्यादा निराशा और नाराज़गी है। बंदरों की वजह से यहाँ हर साल करीब 2000 करोड़ रुपए की फसल बर्बाद हो जाती है। किसानों ने तो खेती छोड़ दी है। इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज में उपलब्ध आंकड़े सभी को चौंकाते हैं। 2015 से अब तक बंदरों के हमले और काटने के मामलों में संख्या, ये जो संख्या है बहुत ही खतरनाक तरीके से आगे बढ़ी है। 2015, 16, 17 और 18 की तुलना में 2019 में 141 ऐसे मामले दर्ज किए गए हैं जो कि अब तक के किसी एक महीने की रिपोर्ट में सबसे ज़्यादा संख्या है। इधर मोदी जी ने बजरंग दल को बजरंगबली बताकर हनुमान भक्तों को नाराज कर दिया है। अब आप बताएं, छोटे-छोटे बच्चों को सोते समय जला देने वालों को कोई हनुमान कैसे बोल सकता है भाई? वैसे बजरंग दल के सदस्यों पर फर्जी धर्मांतरण, गोहत्या, तस्करी के नाम पर लोगों को धमकाने, हत्या करने और जबरन वसूली, लूट आदि के मुकदमे उन पर दर्ज है। किसानों, नागरिकों को नुकसान पहुंचाने वाले बंदरों और सामाजिकता को नुकसान पहुंचाने वाले संगठनों से नागरिकों को, प्रकृति को बचाने की जिम्मेदारी भी सरकार की है। अब देखना यह है कि सरकार इससे कैसे निपटती है। और दर्शकों, एक बात और, आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके तो इसे फॉरवर्ड करें, शेयर करें, क्योंकि YouTube जो है वो हमारे इस कार्यक्रम का नोटिफिकेशन भी आप तक नहीं पहुंचाता है। कार-, कारण ये है क्योंकि इस प्रकार के विषयों को हम इस अपने कार्यक्रम में शामिल करते हैं, इसलिए थोड़ा सा वो हमसे दूरी बनाकर चलता है। तो अब ये जिम्मेदारी आपकी और हमारी है। बहुत बहुत धन्यवाद।